दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा Instagram पर अपना photo kaise upload करते हैं। अगर आप Instagram par post करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। मैं आपको सभी सेटिंग के साथ बताऊंगा जिसकी मदद से आपके photo वायरल होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो अगर आप भी Instagram पर अपना photo upload करना चाहते हैं तो आपको Instagram ऐप को ओपन करना है, नीचे प्लस के बटन पर क्लिक करना है तो यहाँ पर आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। अब यहाँ से भी आप photo सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपकी photo आपको यहाँ पर दिखाई नहीं दे रही है तो यहां पर आपको ऑप्शन मिलेगा रिसेंट, इस पर आपको क्लिक करना है तो आपकी गैलरी के यहां पर सभी फोल्डर आ जाएंगे। जिस फोल्डर में आपकी photo है उस फोल्डर को ओपन करना है, सभी photo आपको यहां पर नीचे में दिखाई देगी। अब यहां पर दोस्तों अगर आप एक साथ तीन चार photo upload करना चाहते हैं तो यहां पर आपको ऑप्शन मिलेगा सिलेक्ट मल्टीपल, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहां पर आपको photo को सिलेक्ट करना है कुछ इस तरह से। यहां पर मान लीजिए आप दो तीन photo एक साथ upload करना चाहते हैं तो आपको photo को इस तरह से सिलेक्ट कर लेना है। लेकिन फिलहाल यहां पर मैं एक ही photo upload करूंगा तो यहां पर मैं इन सभी को अनसिलेक्ट कर देता हूं और यहां पर एक photo यहां पर रहने देता हूं। आप इसे इस तरह से जूम इन जूम आउट कर सकते हैं अपनी पसंद के मुताबिक। इसके बाद दोस्तों आपको ऊपर में एक ऑप्शन मिलेगा नेक्स्ट, आप देखेंगे नीचे में भी आपको एक बात का ध्यान रखना है, नीचे यहां पर आपको पोस्ट का ऑप्शन मिलेगा तो आपको यहां पर इसे पोस्ट पर ही सेट रखना है। इसके बाद ऊपर में आपको यहां पर नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। अब ऊपर में आपको यहाँ पर फिल्टर का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। आप अपने photo में फिल्टर वगैरह ऐड कर सकते हैं अगर आपको ऐड करना है तो, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर राइट निशान पर क्लिक कर देना है। इसके बाद अगर आप यहाँ पर कुछ लिखना चाहते हैं तो लिख भी सकते हैं, अपना नाम वगैरह अगर आपको लिखना है तो आप लिख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं अपना ही नाम लिख देता हूँ, कलर वगैरह चेंज कर सकते हैं यहाँ से आप, और इसे कहीं पर भी इस तरह से सेट कर सकते हैं, नीचे लाकर इसे डिलीट भी कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैंने आपको दिखाने के लिए ऐसी सेट कर दिया। इसके बाद हमें यहाँ पर नीचे नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद कुछ टाइम प्रोसेस होगा और इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको कैप्शन लगाना है, आपकी photo किस बारे में है आपको यहाँ पर लिख देना है। अगर आप कुछ लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैंने ऐसे ही लिख दिया। इसके बाद यहाँ पर आपको हैशटैग लगाना है। हैशटैग लगाना बहुत ही ज़रूरी है जिसकी मदद से आपकी photo वायरल हो सकती है। अब आपकी photo या वीडियो किस बारे में है उससे रिलेटेड आपको यहाँ पर हैशटैग लगाना है। जैसे कि यहाँ पर आपको हैश टाइप करना है। इसके बाद आप लोकेशन ऐड कर सकते हैं, जो भी आपकी photo से रिलेटेड हैशटैग है वो आपको यहाँ पर लगा देना है। यहाँ पर हैशटैग इस तरह से लगाना है और ओके पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आप, आप देखेंगे ऐड लोकेशन, आप अपनी लोकेशन भी ऐड कर सकते हैं। अगर आप अपने दोस्तों को दिखाना चाहते हैं Instagram पर आपकी photo कहाँ की है, कौन सी लोकेशन से आपने photo ली है, तो लोकेशन भी ऐड कर सकते हैं। इस तरह से नीचे आपको बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएंगे, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। अगर आप इस photo को फेसबुक पर शेयर करना चाहते हैं तो इस सेटिंग को ऑन करना होगा। अगर आप यहाँ पर मोर ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आप यहाँ से अपनी पोस्ट के जो लाइक है उसे हाइड कर सकते हैं, शेयर को हाइड कर सकते हैं, कमेंट को ऑफ कर सकते हैं। ये सारी सेटिंग आप यहां पर कर सकते हैं। ये सारी सेटिंग करने के बाद अब क्या करना है, नीचे शेयर बटन पर क्लिक करना है। शेयर बटन पर क्लिक करने के बाद कुछ ही सेकंड में आपकी जो photo है वो Instagram पर upload हो जाएगी। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरी photo upload हो गई है। अब आपके दोस्त आपकी photo को देखेंगे, लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे। अब मान लीजिए photo में कुछ गड़बड़ हो गई है, आपने कैप्शन गलत लिख दिया है, हैशटैग गलत लगा दी है, तो आप इसे एडिट भी कर सकते हैं। आपको यहाँ पर ऊपर में थ्री डॉट पर क्लिक करना है, एडिट पर क्लिक करना है, तो यहाँ पर आप इसे एडिट कर पाएंगे। अगर आपकी photo आपको यहाँ पर दिखाई नहीं दे रही है तो आपको क्या करना है, नीचे अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करना है, तो आपकी photo यहाँ पर दिखाई देगी, इस पर आपको क्लिक करना है। अगर मान लीजिए आपने गलत photo upload कर दिया या आपको photo डिलीट करना है तो photo को डिलीट भी कर सकते हैं। यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है, डिलीट बटन मिलेगा, इसे आप इस तरह से डिलीट कर सकते हैं, आपकी photo डिलीट हो जाएगी, दोबारा से आप photo upload कर सकते हैं। इस तरह से दोस्तों आप Instagram par post कर सकते हैं, अपना photo upload कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप ये जानना चाहते हैं Instagram पर स्टोरी कैसे लगाते हैं तो फिर आप ये वाला VIDEO जरूर देखना। अगर आपको इस VIDEO से थोड़ी सी भी हेल्प मिली है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना, VIDEO को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।